Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखने वाले हैं Math और Math में देखने वाले हैं अनुपात एवं समानुपात। अनुपात एवं समानुपात, पहले इन शब्दों के अर्थों को देखेंगे, फिर अनुपात के जो प्रकार हैं इनको जानेंगे और साथ में और इनसे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को करेंगे। ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आ, अनुपात एवं समानुपात से संबंधित कुछ ऐसे भी प्रश्न हैं जहां पे ये चीजें दी नहीं होती लेकिन निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, तो ऐसे प्रश्नों को हम दूसरे वीडियो में रखेंगे। दोनों ही वीडियो में आपके प्रश्न इंपॉर्टेंट ही होंगे जो आपके एग्जाम के नजरिए से इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, देखते हैं प्रश्नों को। यहाँ पे पहले हम अनुपात को समझते हैं। अनुपात क्या है? जब किसी भी राशि को हम इस रूप में दिखा सकते हैं ए संबंध बी, ये जो बिंदी देख रहे हैं ये संबंध का निशान है, इसे संबंध हम बोलते हैं। तो ए संबंध बी के रूप में दिखाते हैं और इसी चीज को जब हम ए अपन बी के रूप में भी डिनोट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, तो ये आपका कहलाता है अनुपात। यानी कि ये ये कहता है कि ऊपर वाली संख्या या नीचे वाली संख्या दूसरे से कितना गुना है, या फिर ये दिखाती है कि ये कितना गुना छोटा है। यानी कि जो भी होगा, गुना होगा बढ़े में या फिर छोटा होगा तो वो भी गुने के रूप में ही कम होगा, यानी कि अंश को दिखाएगा या फिर उसके दुगने हिस्से को दिखाएगा। तो यहाँ पे से ये अनुपात है। अनुपात के तीन भेद हैं, आप देख सकते हैं। सरल अनुपात, सरल अनुपात क्या है? जैसे हम लिखते हैं चार संबंध छह, इसे आप छोटा कर सकते हैं। इसको काटने का जो तरीका है वो है कि आप एक ही संख्या से दोनों को काटें। तो हम दो से यहाँ काट देंगे तो दो आएगा, यहाँ से काट देंगे तो तीन। तो क्या हमको नया मिल गया अनुपात दो संबंधित तीन। अब इस दो संबंधित तीन को हम और छोटा नहीं कर सकते और यही क्या कहलाएगा आपका सरल अनुपात। यानी कि जिसे हम फिर और छोटा न कर सके वो आपका सरल अनुपात कहलाएगा। उसी तरह से आपका आ जाता है मिश्र अनुपात। मिश्र अनुपात क्या होता है? अनुपात सही होगा लेकिन जो उनकी संख्याएं हैं वो भी इस तरह से सरल रूप में नहीं होंगी। कैसी होंगी? जैसे हम एक संख्या लेते हैं पांच गुणित दस संबंध है दस गुणित दस, करेंगे तो दस पचे पचास और दस दहा में सौ। अनुपात क्या आया? एक संबंध है दो। संबंध आपका ये बना, लेकिन इसका जो देखने का फॉर्म था, वो तरीका था, वो इस रूप में था। सरल संख्या के रूप में न देके आपको इस संख्या के रूप में दिया, तो ये क्या कहलाया आपका मिश्र अनुपात। और ये संख्याएं एक भी हो सकती हैं, दो भी हो सकती हैं, तीन भी हो सकती है। जैसे हम एक और संख्या लेते हैं तीन गुणित पांच गुणित दस, संबंध है तीन गुणित दस गुणित दस, पांच पंद्रह और पंद्रह दहा में एक सौ पचास, संबंध है तीन दहा में तीस और तीस दहा में तीन सौ। काट देंगे डेढ़ सौ से डायरेक्ट काट देते हैं तो एक संबंध है दो का फॉर्म आया, रूप में बन गया। लेकिन संख्याएं क्या थी आपकी? इस तरह की संख्याएं थी। तो ये क्या कहलाया आपका मिश्र अनुपात। यहाँ पे इसको सरल करना पड़ेगा और सरल करने के बाद जो मिलता है आपका, देखिए यहाँ पे सरल शब्द दिया है तो ये लास्ट में आपका सरल अनुपात के रूप में ही आ जाएगा। अब आ जाता है विलोमानुपात। विलोमानुपात क्या है? कोई भी अनुपात दिया हो, जैसे हम कहते हैं छह संबंध चार दिया है, विलोम इस उल्टा, इसको उलट दीजिए, चार संबंध छह, जिसका विलोमानुपाती ले, कितनी ही बड़ी संख्या क्यों न हो उसको उलट दीजिए, वो उसका विलोमानुपाती बन जाएगा। ये हो गया विलोमानुपाती, अनुपात और विलोम।
अब यहाँ पे देखिए दिया है समानुपात। आपने अनुपात पढ़ा, क्या पढ़ा कि ए संबंधी बी के फॉर्म में होती हैं और ये एक दूसरे से एक या तो उतने ही गुने ज्यादा होती है या एक, एक हिसाब से उसी गुने के रूप में ही कम होती हैं, लेकिन कहता है समान। इसी तरह से दो संख्याएं हो, दो संख्याएं जैसे हम लेते हैं चार संबंधे आठ, समानुपात समान हो अनुपात समान कब होंगे, जब दो अनुपात लेंगे तब। तो यहाँ पे देखिए चार संबंधे आठ एक अनुपात है और एक हम लेते हैं दो संबंधे चार अनुपात। ये दो दो अनुपात है लेकिन ये क्या है समानुपात, समान है ये जो दो अनुपात, दो अनुपात जो समान है वो कहलाते हैं आपके समानुपात। और समानुपात को दिखाने के लिए हम यहाँ पे चार बिंदी लगा देते हैं और काटेंगे तो हमें वही मिलेगा। चार से काट देते एक, चार दूनी आठ, इसे काटेंगे दो से एक, यहाँ पे दो, देखिए बराबर आया ना, ये दोनों बराबर आएंगे, यानी कि समान है जो अनुपात, वो दो अनुपात क्या कहलाएंगे आपके समानुपात कहलाएंगे। उसी तरह से एक और देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे हम लेते हैं छह संबंधे बारह और फिर समानुपात का जो निशान है उसे लगाएंगे और यहाँ पे हमने कर दिया तीन संबंधे छह, छह से काट देते हैं एक, छह दूनी, और समानुपात में क्या आया तीन एक कम तीन, तीन दूनी। देखिए दोनों बराबर आ गए ना, जो समान है जो अनुपात वो है समानुपात। अब यहाँ से तो हमने इन शब्दों को समझ लिया। अब यहाँ से देखिए हम प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्नों को हम देखते हैं। पहला प्रश्न हमने यहाँ पे लिया है, तीन संख्याओं का योगफल पंद्रह सौ है, वे चार पांच छह के अनुपात में है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। जब इस तरह से प्रश्न हो या फिर आपसे कह दिया जाए कि तीन लोगों का वेतन इतना है और उनके वेतन का जो अनुपात है वो इस रूप में है, यानी कि ये अनुपात ही है आपको इस बेस पर दे रखा है। तो क्या है, आपको एक व्यक्ति का पूछ रहा है, मान लीजिए छह का पूछा, पांच का पूछा, चार का अलग अलग पूछ सकता है। तो आप क्या करेंगे, पहले जो अनुपात है उनका योग कर देंगे। तो छह चार दस पांच पंद्रह, योग क्या मिला आपको पंद्रह, और संख्या कितनी है पंद्रह सौ। तो इस पंद्रह सौ को जब आप पंद्रह से डिवाइड कर देंगे तो आपको एक का मिलेगा। हम कर देते हैं, सूत्र से चलेंगे तो बहुत लंबा पड़ेगा, वैसे चलेंगे तो सिंपल हो जाएगा। पंद्रह एक कम क्या आया सौ आया, पंद्रह एक कम पंद्रह सौ आ गया, यानी कि एक किसको दिखा रहा है सौ को दिखा रहा है। तो आपसे जिसका पूछे, मान लीजिए चार का पूछता है तो आप चार का गुणा कर देंगे, लेकिन आपसे कह रहा है पांच का तो इसी सौ में आप पांच का गुणा कर देंगे, लेकिन आपसे पूछ रहा है छह का तो इसी छह सौ में आप छह का गुणा कर देंगे। आपको जिसका पूछे उसका मिल जाएगा, या फिर तीनों का पूछे तो तीनों का ही मिल जाएगा। अब जोड़ दीजिए, देखो आप देखिए आपका आ रहा है पंद्रह सौ, अगर आ रहा है तो सवाल सही है, ठीक है, यही करना है। अब एक और सवाल देख लेते हैं। समानुपात, समानुपात में चार राशियां होती हैं, जैसा कि आपने पीछे देखा अभी। समानुपात में देखिए चार राशियां हैं, और इनका जो संबंध होता है ना, इनको अगर इन चार राशियों में से आपसे एक राशि न दे और वही राशि आपसे पूछी जाए तो आप कैसे निकालेंगे? तो बाहर की जो दोनों संख्याएं हैं इनका आपस में गुणा होता है, जो अंदर की दो संख्याएं हैं इनका आपस में गुणा होता है और गुणा होने के बाद दोनों का प्रोसेस समान निकलता है, यानी कि जो अंक निकलेंगे वो आपके बराबर निकलेंगे। तो चार चौके देखिए हम गुणा कर देते बाहर की चार चौके सोलह संबंध है और आठ में दो, यहाँ पे दो लिखा है, आठ दूनी सोलह, देखिए बराबर आ गया। इसी तरह से इसका करेंगे तो यहाँ पे भी इसी तरह से करेंगे, छह का छह में करेंगे, बारह का तीन में, तो छह छह के छत्तीस और बारह तीन छत्तीस बराबर आ गया। ये चीज है, यही चीज देखिए अब यहाँ पे करना है आपको। ये देखिए कह रहा है बारह चौबीस अड़तालीस का प्रथमानुपाती ज्ञात कीजिए। चार राशियां होती हैं और प्रथम आपको ज्ञात करना है, प्रथम नहीं पता तो x हम मान लेते हैं, संबंध में बारह और समानुपाती क्या होगा चौबीस संबंध है अड़तालीस। इस संख्या का इसमें गुणा कर देंगे और इस संख्या का इसमें गुणा कर देंगे, हमें मिल जाएगा, लेकिन हमें नहीं पता है यहाँ पे। तो ये देखिए चौबीस दूना अड़तालीस होता है, चौबीस में दो का गुणा कर रहे हैं तो हमें अड़तालीस मिल रहा है। और यहाँ पे है कि बारह हमें मिला है, तो जैसे कोई ऐसी संख्या है जिसमें दो का गुणा हुआ है और ये बारह आया है, यानी कि x वो संख्या है जिसमें हम दो का गुणा करें तो हमें बारह मिल जाएगा। तो कौन सी संख्या हो सकती है यहाँ पे, छह दूनी बारह, यहाँ पे छह होगी। ये तो क्लियर हो गया। या तो आप ऐसे ही से निकाल लीजिए या फिर सवाल के बेस पर निकालना चाहेंगे तो आपको देखिए ऐसा करना पड़ेगा, x संबंध है बारह समानुपात चौबीस संबंध है अड़तालीस, तो बाहर की संख्या का बाहर के साथ अंदर की संख्या का अंदर के साथ गुणा कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा अड़तालीस बराबर और बारह गुणित चौबीस, x बराबर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका बारह गुणित चौबीस बटे में अड़तालीस, चौबीस दूना अड़तालीस दो छके, x बराबर क्या आ गया छह आ गया ना। यही चीज तो यहाँ पर भी है, बस करना क्या है, इसका गुणा कर दीजिए इसमें, इसका गुणा कर दीजिए और ध्यान दीजिए कि किसका गुणा किया जाए कि अब वो संख्या मिल जाए। अब यहाँ पे अगला प्रश्न देखिए दिया है तृतीय अनुपाती। तृतीय अनुपाती को समझने से पहले आप चतुर्थानुपाती को समझ लीजिए। यहाँ के प्रश्न में आपने देखा आपसे प्रथमानुपाती पूछा गया और यहाँ पे चतुर्थानुपाती, यानी कि यहाँ पे प्रथम संख्या आपसे पूछी गई थी और यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपसे चौथी संख्या पूछ रहा है। लिख लेते हैं पहले इसको, दो संबंधे पांच समानुपाते आठ संबंधे, संख्या नहीं पता वही ज्ञात करनी है तो हम x मान लेते हैं। बाहर की संख्या का बाहर के साथ गुणा होगा और अंदर की संख्या का अंदर के साथ गुणा होगा और दोनों का गुणा करने पे समान आएगा। तो आठ पंजे चालीस, हम चालीस यहाँ पे लिख लेते हैं चालीस। अब हम ये जान गए कि अगली संख्या भी हमको चालीस ही चाहिए, तो दो में हम कौन सी संख्या का गुणा करें कि हमें चालीस मिल जाए, तो दो में अगर हम बीस का गुणा कर देंगे तो हमको चालीस मिल जाएगा। अगर ऐसे नहीं समझ में आता तो ये कर लीजिए, दो गुणित एक्स बराबर, सॉरी संबंधे और पांच गुणित आठ। तो x बराबर क्या करेंगे, पांच गुणित आठ बटे में दो कर देंगे, यहाँ काट देंगे तो चार है, तो चार पंजे बीस। तो x का मान क्या निकल कर आ गया, बीस निकल कर आ गया। यही करना, आप बस ये ध्यान दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, सिर्फ ये ध्यान दीजिए। आगे देखिए, आगे है मध्य अनुपाती। चार राशियां हैं, चार राशियां, एक दो तीन चार। मध्य का पूछा है, मध्य ये स्टार्ट का है, ये चौथा, ये पहला, ये चौथा। मध्य में तो दो अंक हैं आपके, तो यहाँ से आपसे मध्य का पूछा यानी कि आपसे दो अंकों का पूछा जा रहा है। क्या है पहले, नौ अनुपाते क्या रहेगा नहीं पता, छोड़ देते हैं एक्स मान के। फिर यहाँ पे भी एक्स करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे सोलह। अब हम जानते हैं कि बाहर की संख्या का बाहर से गुणा होगा और अंदर की संख्या का अंदर से गुणा कर, करना है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। तो सोलह का गुणा कर देंगे हम नौ से, नौ गुणित सोलह बराबर क्या हो जाएगा, x का x से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर होगा। ऐसा नहीं कि जोड़ना हो तो x ही मिलेगा, लेकिन गुणा करना हो तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा आपका। तो एक्स स्क्वायर बराबर सोलह नवा, सोलह नवा एक्स स्क्वायर बराबर सोलह नवा एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब ये एक स्क्वायर में है तो ये आपका करणी में चला जाएगा, और करणी से बाहर निकालने का कंडीशन क्या होती है, ये वर्ग है और आप इसका वर्गमूल लेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह बरहम एक सौ चौवालीस। तो x बराबर क्या आ गए, बारह, x बराबर बारह। तो यहाँ पे क्या होगा, जो अनुपात हम हमारा बन रहा है वो बनेगा नौ संबंधे बारह समानुपाते बारह संबंधे सोलह। ये हमारा मध्यानुपाती निकल गया। अब यहाँ पे देखिए, ये तो इजी था, आपने कर लिया। अब यहाँ पे दिया है तृतीय अनुपाती। आप एक प्रश्न पे और ध्यान दीजिए कि यहाँ पे आपसे प्रथमानुपाती पूछा, यहाँ पे चतुर्थानुपाती पूछा, यहाँ मध्यानुपाती पूछा, यहाँ तृतीय अनुपाती पूछ रहा है, लेकिन द्वितीय अनुपाती कहीं नहीं है, तो द्वितीय अनुपाती का कोई सवाल नहीं बनता, इसलिए द्वितीय अनुपाती है ही नहीं। द्वितीय अनुपाती देखें तो आपका देखिए ध्यान दीजिए, ये द्वितीय शब्द यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे वो भी आपसे पूछ लिया गया है, वो लेकिन किसके अंतर्गत, मध्य अनुपाती के अंतर्गत। अब एक और सवाल देख लेते हैं, दस तथा बीस का तृतीय समानुपात क्या होगा, पूछा है आपसे तृतीय। एक दो तीन चार राशियां हैं, पहला दिया है, दूसरा दिया है। अब ये भी नहीं क्लियर है कि दूसरा है कि कौन सा है, बस कह रहा है तृतीय। लेकिन जब आपसे तृतीय अनुपाती पूछे तो ये समझ लीजिए जो एक राशि है वो पहले को दिखा रहा है और जो दूसरी राशि है वो चौथे को दिखा रहा है, जैसा कि आपने मध्यानुपाती में देखा। लेकिन अब यहाँ पे, लेकिन ये तो मध्यानुपाती जैसा लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें तृतीय अनुपाती में करते क्या है, दस संबंधे बीस, ये दूसरा ही है, जो बीस है ये दूसरा ही है, चौथा नहीं है, तो बीस। अब इसी बीस को फिर हम यहाँ पर भी रखेंगे तृतीय अनुपाती में केवल, इस बीस को यहाँ रखेंगे और फिर यहाँ पे हम x मान लेंगे, बाकी प्रोसेस वही अपना लेंगे। बस रखने का ध्यान देना है कि तृतीय अनुपाती पूछे तो 10 संबंधे 20 ये संख्या वैसी रहेंगी और यहाँ पे इस तृतीय वाले अंक पर ही हम इस संख्या को रखेंगे, इसी संख्या को यहाँ पर रख देंगे और यहाँ पे x मान लेंगे, कर देंगे 20 बीस हम 400 होता है, डायरेक्ट आप कर दीजिए तो x बराबर क्या हो जाएगा, इससे 10 से भाग दीजिए, आ गया 40। वैसे भी करके देखें तो दस दस हम सॉरी बीस बीस हम चार सौ, अब दस में हमको ऐसी कौन सी संख्या का गुणे करें कि चार सौ हमें मिल जाए, तो चालीस का गुणा कर देंगे तो हमें चार सौ मिल जाएगा, हमारा हो जाएगा सवाल। इसी तरह से ये आपका आंसर बन गया। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए ये सवाल और इसके अलावा भी कुछ सवाल हैं कि आप उन्हें कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी के लिए केवल इतना, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।